नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धांत Olympic Study में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस टाइप का जो फॉर्मेट आप देख रहे हो, इस टाइप का आज हमारा ये पहला वीडियो सेशन है और टॉपिक हमने लिया है उत्तर प्रदेश शिक्षा, साहित्य एवं पत्र पत्रिकाएँ। यहाँ पे इसका हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लिया है, लगभग आपको 30 क्वेश्चन यहाँ पे मिलेंगे। कहने को दोस्तों 30 क्वेश्चन है, लेकिन लगभग इसके पीछे जितने भी क्वेश्चन बन सकता है, हर एक क्वेश्चन के पीछे जो हाइड क्वेश्चन बन सकते हैं उसको भी हम यहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। जैसा कि यहाँ पे मैं बताऊंगा कि मुक्त, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो कि लिखा हुआ मुक्त विश्वविद्यालय। अब मुक्त विश्वविद्यालय क्या होता है मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। ऐसे ऐसे जितने भी क्वेश्चन एक क्वेश्चन के पीछे बनता है सबको यहाँ पे हम एक्सप्लेन करेंगे। तो आप लोग वीडियो सेशन को शुरू से लेकर लास्ट तक देख लीजिएगा ताकि आपके जो भी डाउट हों, क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाएगा। ये टॉपिक मैंने एक्चुअली लिया है शिक्षा, साहित्य एवं पत्र पत्रिकाएँ। इसका ऑब्जेक्टिव है, आप पूछोगे कि सर ये कहाँ से बीच में आ गया, तो दोस्तों ये मैं ट्राई कर रहा था, मैंने जिसको बताया था कि ये चीज़ आप टाइप कर दो, तो उन्होंने इस चीज़ को टाइप कर दिया है और इसी बेसिस पे आज हम इसको कवर कर लेंगे। इसका 30-40 क्वेश्चन जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज हम इसको कवर कर लेंगे। इसके बाद में जो नेक्स्ट वीडियो होगा, जो नेक्स्ट टाइपिंग होगी, उनको मैं बता दिया करूँगा कि हाँ ये टॉपिक मैंने पढ़ा दिया है और इस चीज़ का आपको टाइप करना है, तो वो अपने हिसाब से वो चीज़ें देख लेंगे, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि सारी चीज़ें आप समझ गए होंगे। तो बिना किसी देरी के हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, देखिए, उत्तर प्रदेश का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय स्थित है। आप लोग ऑप्शन देख लीजिए, आगरा में। अब यहाँ पे देखिए मैंने दो तीन चीज़ें कट कर रखी हैं। यहाँ पे आपको 1 2 3 करके नहीं मिलेगा, पहली बात टाइम वेस्ट, ठीक है। यहाँ पे आपको क्वेश्चन लिखा नहीं मिलेगा, टाइम वेस्ट, कोई मतलब नहीं है। आपको जस्ट यहाँ पे क्वेश्चन देखो और यहाँ पे ऑप्शन देखो, उसमें से आपको क्लिक कर देना, ठीक है। आप लोग इतने एग्जाम दे रहे होगे, आपको पता होगा कि ये ए है, बी है, सी है, डी है, ठीक है। या फिर बहुत लोग आ बा सादा वाले भी होंगे, जैसा कि आप लोग होंगे, आप लोग एडजस्ट कर लीजिए, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय स्थित है, कहाँ पे स्थित है? उम्मीद करता हूँ कि आपने ऑप्शन देख लिया होगा। तो ये है इलाहाबाद में, ठीक है। उत्तर प्रदेश का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय कहाँ पे स्थित है? इलाहाबाद में स्थित है। क्वेश्चन बनता है कि ये मुक्त विश्वविद्यालय होता क्या है? तो दोस्तों आपको पता होगा कि बहुत सारे लोग, जैसे होता नहीं कि आपने सुना होगा कि वो लोग फॉर्म डाल के दूरस्थ शिक्षा ले रहे हैं, बहुत होता नहीं कि मैंने फॉर्म डाल दिया है और जस्ट एग्ज़ाम देने जाना है। तो वो उस टाइप की जो शिक्षा पद्धति होती है, उस टाइप की जो सुविधाएँ होती हैं, इन्हीं को बोलते हैं मुक्त विश्वविद्यालय। यानी कि अब इसका जो मेन केंद्र होगा वो है मुक्त विश्वविद्यालय का केंद्र, और उससे संबंधित जो शाखाएं होंगी उनको बोलते हैं फॉर्म डालने वाला स्कूल। जैसा कि बहुत सारे गांव विलेज में इस चीज़ को इसलिए बनाया गया था क्योंकि जो गांव है, देहात है, वहाँ पे क्या होता है, लड़कियाँ क्या होती हैं, फॉर्म नहीं डाल पाती हैं, पढ़ाई नहीं कर पाती है, तो उनको उनके एजुकेशन को ध्यान में रखते हुए ये चीज़ बनाई गई थी। या फिर बहुत सारे लोग जॉब वगैरह करने चले जाते हैं बाहर एक टाइम के बाद में, तो वो भी शिक्षा ग्रहण कर सके, तो उस टाइप की प्रॉब्लम्स ना होने पाए, सभी को शिक्षा मिले, इसलिए मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। इसके अंतर्गत शाखाएँ खोली गई हैं, वहाँ से वो लोग दूरस्थ शिक्षा ले सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया पहला क्वेश्चन, इसके संबंधित जो टॉपिक था उसको भी मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन हमारा है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किसने किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अक्सर बनारस हिंदू विश्वविद्यालय यानी कि बीएचयू से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो इसका जो शिलान्यास किया गया था ये मदन मोहन मालवीय के द्वारा किया गया था, ठीक है। अच्छा, ये बनारस हिंदू विश्वविद्यालय स्थापित कब हुआ था ये आपको पता है? तो ये स्थापित हुआ था 1916 में, यानी कि 1916 में जो है मदन मोहन मालवीय ने इसकी उद्घाटना या फिर इसको उद्घाटित किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय कहाँ पर है? पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय कहाँ पर है, बताइए आप लोग। ऑप्शन देख लीजिए, आपका ऑप्शन है फैजाबाद में है, झांसी में है, मथुरा में है या फिर बरेली में है, बताइए। तो इसका जो आंसर होगा ये है हमारा मथुरा में, यानी कि ये मथुरा में सही है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय मथुरा में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, प्रदेश में केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है। केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि अगर यूपी लेखपाल वगैरह का पेपर देखा जाए, वीडियो का है, या फिर मतलब जो ग्रामीण से संबंधित पेपर होता है उसमें ये क्वेश्चन बार बार रिपीट करके पूछा गया है। तो प्रदेश में केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ पे की गई है, आप लोग ऑप्शन देख लीजिए, वाराणसी में, झांसी में, बांदा में या फिर बरेली में। तो इसका जो सही आंसर हमारा ये है झांसी में। झांसी में 2014 में जो है केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी और ये महारानी लक्ष्मीबाई के नाम पर इसको रखा गया है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, कल्प योजना संबंधित है। कल्प योजना किससे संबंधित है? तो कल्प योजना जो है प्राथमिक शिक्षा से संबंधित है या फिर माध्यमिक शिक्षा से संबंधित है या फिर उच्च शिक्षा से संबंधित है एंड या फिर प्राविधिक शिक्षा से संबंधित है। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर होगा ये सही है, प्राथमिक शिक्षा से संबंधित है, ठीक है। कल्प योजना प्राथमिक शिक्षा से संबंधित है। अब कल्प योजना के अंतर्गत हुआ क्या था, तो कल्प योजना जब आया था तो उस टाइम पे गवर्नमेंट ने क्या किया था, सरस्वती वंदना प्लस वंदे मातरम, ये दोनों चीज़ें स्कूल में इसका जो गायन है इसको अनिवार्य कर दिया था। अब सरस्वती वंदना के अंतर्गत भी विवाद उठा, जस्ट वन सेकंड दोस्तों, और वंदे मातरम गायन को लेके भी विवाद उठा। तो इसलिए चूंकि ये विवादित योजना रही है इसलिए ये थोड़ा फेमस हो गया, तो इसको बोलते हैं कल्प योजना, जो कि प्राथमिक शिक्षा से संबंधित योजना है, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन है, प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है। तो कहाँ पर स्थापित किया गया है प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय, कहाँ पर स्थापित किया गया है? आपका ऑप्शन है लखनऊ में, चित्रकूट में, कानपुर में या फिर बांदा में, बताइए। तो यहाँ पे हमारा आंसर सही होगा चित्रकूट में, यानी कि प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय चित्रकूट में स्थापित किया गया था। आगे बढ़ते हैं, इससे संबंधित कोई विशेष क्वेश्चन नहीं है, बस आपको इतना जानना है कि प्रथम विश्वविद्यालय चित्रकूट में विकलांग वाला स्थापित किया गया था। आगे देखिए, अति लोकप्रिय धार्मिक पत्रिका कल्याण प्रकाशित होती है, कहाँ से प्रकाशित होती है अति लोकप्रिय धार्मिक पत्रिका कल्याण? आपका ऑप्शन है मथुरा से, ऋषिकेश से, गोरखपुर से या फिर वाराणसी से, बताइए।
अति लोकप्रिय धार्मिक पत्रिका कल्याण कहाँ से प्रकाशित होती है? तो ये प्रकाशित होती है गोरखपुर से। गोरखपुर में एक ब्रांड का नाम आपने सुना होगा, गीता प्रेस गोरखपुर, तो ये वहीं से प्रकाशित होती है। अति महत्वपूर्ण पत्रिका है, कल्याण नाम है, जो कि गोरखपुर से प्रकाशित होती है। अगला क्वेश्चन है, देखिए आप लोग, उत्तर प्रदेश में राजकीय मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जा रही है, कहाँ पे की जा रही है? उत्तर प्रदेश में राजकीय मेडिकल कॉलेज की स्थापना कहाँ पे की जा रही है? आपका ऑप्शन है बिजनौर व सुल्तानपुर में, बदायूं व जौनपुर में, बुलंदशहर व हरदोई में, या फिर एटा नगर, एटा व प्रतापगढ़ में। ठीक है, बताइए कहाँ पे स्थापित की जा रही है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सही होगा बदायूं व जौनपुर में। बदायूं या जौनपुर में, बदायूं बदायूं व जौनपुर में राजकीय मेडिकल की स्थापना की जा रही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान अनुसंधान केंद्र अब स्थित है। उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र अब स्थित है, कहाँ पे स्थित है? बाराबंकी में, बरेली में, लखनऊ में या फिर रामपुर में? बताइए, ये आपका लखनऊ में स्थित है। ठीक है, तो बाराबंकी में, बरेली में, लखनऊ में आपका यहाँ पे आंसर सही होगा। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र लखनऊ में स्थित है। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश शासन द्वारा जिस आयु वर्ग तक के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराने में उच्च प्राथमिकता दी जा रही है, वह किस वर्ष तक के बच्चों को दी जा रही है? बताइए। तो पाँच वर्ष तक का है, सात वर्ष तक का है, बारह वर्ष तक का है या फिर चौदह वर्ष तक का है। इसका मतलब आप लोग समझ लीजिए कि कितने वर्ष तक प्रायोरिटी दी जा रही है कि बच्चे प्राथमिक शिक्षा ग्रहण कर सकें, किस वर्ष तक की प्रायोरिटी दी जा रही है, तो ये आपको वर्ष बताना है। पाँच वर्ष, सात वर्ष, बारह वर्ष या फिर चौदह वर्ष, बताइए। तो ये आपका ऑप्शन यहाँ पे सही है, चौदह वर्ष। चौदह वर्ष यहाँ पे आपका ऑप्शन सही है। एक क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि जो प्राथमिक शिक्षा और जो चौदह वर्ष तक फ्री शिक्षा का प्रावधान है, ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो ये अनुच्छेद 21 का में इसको रखा गया है कि चौदह वर्ष तक के बच्चों को फ्री में शिक्षा दी जाए। और ये जो है छियासवें यानी कि एट्टी सिक्सवें संविधान संशोधन के द्वारा इसको एक अप्रैल 2010 को लागू कर दी कर दिया गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, उत्तर प्रदेश में विश्व भारती पुरस्कार दिया जाता है, किसके द्वारा दिया जाता है, प्रदान किया जाता है? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन है हिंदी संस्थान द्वारा, हिंदुस्तान एकेडमी द्वारा, संस्कृत संस्थान द्वारा या फिर उर्दू एकेडमी द्वारा। तो ऑब्वियस सी बात है, उर्दू एकेडमी एकेडमी के द्वारा विश्व भारती पुरस्कार तो दिया नहीं जाएगा। ठीक है, तो विश्व भारती पुरस्कार जो है यहाँ पे संस्कृत संस्थान द्वारा दिया जाता है। और अभी लेटेस्ट अगर हम करंट अफेयर की बात करेंगे तो अभी लेटेस्ट जो है प्रोफेसर ओम कुमार पांडे, प्रोफेसर ओम कुमार पांडे को ये पुरस्कार प्रदान किया गया है और इस पुरस्कार के अंतर्गत पाँच लाख एक हज़ार रुपये दिया जाता है। ठीक है, तो आपसे जस्ट यहाँ पे बस इतना पूछेगा कि किसको दिया, किसको ये दिया गया है अभी लेटेस्ट में, तो ये हैं प्रोफेसर ओम प्रकाश पांडे। बाकी ये संस्कृत संस्थान द्वारा दिया जाता है और विश्व भारती पुरस्कार संस्कृत का एक माना जाना एक उच्च पुरस्कार होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, विद्यावाहिनी परियोजना निम्नलिखित में से किस पर बल देती है? तो विद्यावाहिनी परियोजना निम्नलिखित में से किस पर बल देती है? तो ये आपका ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, कंप्यूटर शिक्षा पर, मूल्य शिक्षा पर, या फिर पर्यावरणीय शिक्षा पर, या फिर कौशल विकास पर। तो विद्यावाहिनी परियोजना जो है ये कंप्यूटर शिक्षा पर जोर देती है, बल देती है। कंप्यूटर शिक्षा के अंतर्गत ब्राउजिंग करना, डेटा शीट वगैरह तैयार करना, है ना, इन सब के बारे में बेसिक चीज़ें, मतलब ये आईटी से संबंधित चीज़ है। आईटी से संबंधित जो भी डेटा होता है उस पर ये बल देती है। ठीक, अगला क्वेश्चन है, उर्दू को राज्य की द्वितीय भाषा के रूप में स्वीकार किया गया, कब स्वीकार किया गया बताइए आप लोग। उर्दू को राज्य की द्वितीय भाषा के रूप में कब स्वीकार किया गया? आपका ऑप्शन है उन्नीस सौ उन्यासी, उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ नवासी या फिर उन्नीस सौ उनहत्तर। बताइए। तो यहाँ पे आपका सही आंसर होगा उन्नीस सौ नवासी, यानी कि उर्दू को राज्य भाषा की द्वितीय भाषा के रूप में कब स्वीकार किया गया था? उन्नीस सौ नवासी में, यानी कि 89 में स्वीकार किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय भाषाओं के रक्षा व विकास हेतु हिंदुस्तानी एकेडमी की स्थापना कब की गई थी या फिर कहाँ की गई थी? हिंदुस्तानी की, हिंदुस्तानी एकेडमी की स्थापना कहाँ पे की गई थी? आप लोग यहाँ पे कहाँ पे इंक्लूड कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जो आपका सही आंसर होगा, ऑप्शन मैं आपको दे दे रहा हूँ, बोल दे रहा हूँ, आगरा में, वाराणसी में, लखनऊ में या फिर इलाहाबाद में। तो यहाँ पे आपका सही आंसर होगा इलाहाबाद में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, प्रदेश में मिड डे मील कार्यक्रम आरंभ किया गया। प्रदेश में मिड डे मील कार्यक्रम कब आरंभ किया गया? यहाँ पे आपका ऑप्शन है उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ सत्तानवे या फिर उन्नीस सौ पंचानवे। तो आपका यहाँ पे आंसर क्या होगा? मिड डे मील कब स्टार्ट हुआ था? उन्नीस सौ पंचानवे में स्टार्ट हुआ था। ठीक है, आपका लास्ट ऑप्शन यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय अब स्थित है। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय आपका मेरठ में स्थित है। ठीक है, आ, तो ये आपका मेरठ में स्थित है सरदार वल्लभ भाई कृषि विश्वविद्यालय। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय है? निम्नलिखित में से कौन पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय है? देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन में मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा यहाँ पे आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ पे पुराना केंद्रीय विश्वविद्यालय आप लोग कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जब आप पुराना करेंगे तो आपका इलाहाबाद विश्वविद्यालय सही हो जाएगा। ये परीक्षा वाणी से मैंने लिया हुआ क्वेश्चन और यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ पहला और इन्होंने ऑप्शन दिया हुआ है बुक में बीएचयू बनारस हिंदू विश्वविद्यालय पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय है। तो अगर पूछता कि सबसे पुराना केंद्रीय विश्वविद्यालय कौन सा है तो ऑब्वियस सी बात है इलाहाबाद होगा। लेकिन निम्नलिखित में से कौन पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय है तो इसका ऑप्शन दिया है बीएचयू यानी कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय। अभी दोस्तों अगर हम सन की बात करेंगे कौन सा विश्वविद्यालय कब स्टेबल हुआ था, कब इस्टेब्लिश किया गया था, तो बीएचयू जो है ये 1916 में इस्टेब्लिश किया गया था, ये आपको पता होगा, मैंने बात किया था अभी जस्ट पिछले क्वेश्चन में। और जो आपका इलाहाबाद है ये अट्ठारह सौ सतासी में इस्टेब्लिश किया गया था, यानी कि बहुत पुराना है। और अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना विश्वविद्यालय यही है। अच्छा, एक दो यहाँ पे देखिए दोस्तों, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय जिसको शॉर्ट में हम ए एल यू भी बोलते हैं, इसकी स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी 1920 में, ठीक है। और जो हमारा यहाँ पे आप देख रहे हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय, इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ छियानवे में। इसको हम लखनऊ यूनिवर्सिटी भी बोलते हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर लखनऊ यूनिवर्सिटी के नाम से भी जाना जाता है। तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में हुई थी एंड इलाहाबाद विश्वविद्यालय के सभी को पता है अट्ठारह सौ सतासी में हुई थी, ठीक है। तो ये सारे केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, आप लोग ध्यान दीजिएगा। एक क्वेश्चन बनता है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य स्तर का विश्वविद्यालय है या फिर केंद्रीय स्तर का है, तो ये सब चीज़ें आप लोग याद रखिए। सन, अब सन अक्सर पूछ लेता है। यहाँ से कुछ क्वेश्चंस और भी बन सकते हैं, उसको आप लोग देख लीजिए। एक क्वेश्चन बनता है कि रानी लक्ष्मीबाई जो कृषि केंद्रीय विश्वविद्यालय है ये कहाँ पर स्थित है, तो ये झांसी में स्थित है और ये स्थापित किया गया था 2014 में, ठीक है। या फिर क्वेश्चन ऐसे भी घुमा सकता है कि निम्नलिखित में से ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि कृषि विश्वविद्यालय, केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है, तो आपका आंसर हो जाएगा झांसी। और ये कब स्थापित हुआ था? 2014 में। इसी का नाम रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय है, ठीक है। और एक क्वेश्चन और बनता है यहाँ पे, राज, राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन विमानन विश्वविद्यालय, ठीक है, राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन विश्वविद्यालय, तो ये रायबरेली में स्थित है और इसको कब स्थापित किया गया था? इसको 2013 में स्थापित किया गया था। तो ये सारे विश्वविद्यालय हैं और इनके डेट हैं, डेट याद करना ज़रूरी है। राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन विश्वविद्यालय 2013 में बनाया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कन्हैया लाल मानिक लाल केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ पे है? कन्हैया लाल मानिक लाल केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ पे है? आपका ऑप्शन है आगरा में, बरेली में, गोरखपुर में या फिर मेरठ में। तो आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा आगरा में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य विश्वविद्यालय है? तो राज्य विश्वविद्यालय बी एच यू क्या है? केंद्रीय है। इलाहाबाद भी केंद्रीय है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अगेन केंद्रीय है। तो यहाँ पे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया राष्ट्रीय विश्वविद्यालय जो है ये राज्य स्तर का विश्वविद्यालय है। यहाँ पे राष्ट्रीय लिखा हुआ है, इसे आप लोग कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, ये राज्य स्तर का विश्वविद्यालय है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश राज्य में कृषि विश्वविद्यालयों की संख्या है दो तीन चार पाँच, कितनी है? उत्तर प्रदेश में राज्य में कृषि विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा चार। उत्तर प्रदेश में कृषि विश्वविद्यालयों की संख्या चार है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षा के लिए स्कूल चलो अभियान कब शुरू किया गया था? उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षा के लिए स्कूल चलो अभियान कब शुरू किया गया था? तो ये आपका ऑप्शन है उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार, दो हज़ार एक या फिर दो हज़ार दो। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा ये होगा दो हज़ार एक। दो हज़ार एक में स्कूल चलो अभियान शुरू किया गया था। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, पूर्ण रूपेण हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र उद्दंड मार्तंड, जो 1826 में, क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि उद्दंड मार्तंड कब पब्लिश हुआ था, तो 1826 में कोलकाता में कानपुर के संस्थापक के जस्ट वन सेकेंड, 1826 में कोलकाता में कानपुर के संपादक के संपादकत्व में प्रकाशित हुआ था। इसके संपादक कौन थे? क्वेश्चन ऐसे घुमा दिया, डरा रहा है आपको, बस इतना जान लीजिए कि पूछ रहा है कि उद्दंड मार्तंड के संस्थापक कौन थे। तो उद्दंड मार्तंड के संस्थापक सॉरी संपादक, ठीक है, संपादक कौन थे? तो ये पंडित जुगल किशोर मिश्रा जी इसके संपादक थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान की स्थापना हुई थी 1950 में, 1955 में, 1965 में या फिर 1976 में, बताइए आप लोग। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा 1976 में। उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान की स्थापना 1976 में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, काशी विद्यापीठ के संस्थापक थे। काशी विद्यापीठ के संस्थापक थे, यहाँ पे ऑप्शन दिए हैं पंडित मदन मोहन मालवीय, आचार्य नरेंद्र देव, बाबू शिव प्रसाद या फिर महात्मा गांधी। ध्यान दीजिएगा ये गुप्त यहाँ पे गलत हो गया, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर होगा ये है बाबू शिव प्रसाद गुप्त। ये गुप्त आई थिंक इसी में इंक्लूड हो जाएगा, बाबू शिव प्रसाद गुप्त में जो, जो है इसको हम ऐड कर देंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कस्तूरबा गांधी बालिका विश्वविद्यालय, सॉरी कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना कब शुरू किया गया था? तो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना 2004 में शुरू किया गया, शुरू किया गया था, यानी कि हमारा यहाँ पे राइट आंसर होगा पहला। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं। उत्तर प्रदेश में सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय कितने हैं? एक, दो, तीन, चार। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा चार। उत्तर प्रदेश में सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय चार हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि और तकनीकी विश्वविद्यालय स्थित है। ये ऑलरेडी हम लोग कंप्लीट कर लिए हैं, ये मेरठ में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तर प्रदेश में किस वर्ष सभी सरकारी कार्यों के लिए हिंदी का प्रयोग अनिवार्य किया गया था? तो हिंदी का प्रयोग सभी सरकारी कार्यों के लिए किस सन में अनिवार्य कर, कर दिया गया था? तो ये किया गया था उन्नीस सौ अड़सठ में। आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये उन्नीस सौ अड़सठ में इसको अनिवार्य कर दिया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ सतासी में प्रकाशित होने वाले दैनिक समाचार पत्र हिंदुस्तान के संपादक थे। तो हिंदुस्तान के संपादक कौन थे?
अठारह सौ सतासी में ये पब्लिश हुआ था। इसके संपादक ऑप्शन आपका महावीर प्रसाद द्विवेदी, मदन लाल पन्ना लाल, ट्रिपल एम यानी कि मदन मोहन मालवीय एंड भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा ये मदन मोहन मालवीय है। मदन मोहन मालवीय हिंदुस्तान पत्रिका के संपादक थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक स्कूलों में, ये लास्ट क्वेश्चन हमारा है, प्राथमिक स्कूलों में केंद्र द्वारा पोषाहार सहायता हेतु कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? तो पोषाहार हेतु सहायता कार्यक्रम कब शुरू किया गया था बताइए आप लोग। तो उन्नीस सौ पंचानवे में ये कार्यक्रम शुरू किया गया था प्राथमिक स्कूल में केंद्र द्वारा पोषाहार सहायता कार्यक्रम उन्नीस सौ पंचानवे में स्टार्ट किया गया था। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो सेशन आपने पूरा देखा होगा और सारे के सारे क्वेश्चन आपने अटेंड किए होंगे। कुछ क्वेश्चंस आपको नहीं आते होंगे, कुछ क्वेश्चंस आते होंगे, तो ये सारी चीज़ें हैं। और इस टाइप के मैं वीडियोस आने वाले टाइम में बराबर लाता रहूँगा एंड पूरा फोकस रहेगा कि मैं करंट अफेयर का एक सीरीज स्टार्ट करूं और वहां पे जो बेस्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, उसको हम उस सीरीज़ के अंतर्गत स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो अपना ध्यान रखिएगा, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।